नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel iTi360Degrees में। आज इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे महत्वपूर्ण drawing instruments के बारे में। दोस्तों, मैंने अपना पिछला वीडियो drawing instruments पे ही बनाया था, जिसमें मैंने छह मुख्य drawing instruments के बारे में आप लोगों से डिस्कस किया था। आज बाकी बचे हुए drawing instruments को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। यदि आपने मेरे पिछला वीडियो नहीं देखा हो तो उसको अवश्य देख ले, उससे आपको काफी हेल्प मिलेगी। तो मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे Engineering Drawing में बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आपको बता चुका हूं कि 15 मुख्य drawing instruments प्रयोग किए जाते हैं Engineering Drawing बनाने में, जिसमें मुख्य 6 इंस्ट्रूमेंट मैं आपको बता चुका हूं। उसमें drawing board, T square, set square, protractor, scale और ड्राफ्टर के बारे में आपको बता चुका हूं। आज बचे हुए बाकी drawing instruments के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आज हम चर्चा करेंगे drawing instrument बॉक्स के बारे में। Drawing instrument बॉक्स में 5 मुख्य इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। पहला है large size compass with interchangeable pencil and pen legs, दूसरा है लेंथनिंग बार, तीसरा है स्मॉल बो कंपास, चौथा है लार्ज साइज डिवाइडर और पांचवा है स्मॉल साइज डिवाइडर या स्मॉल बो डिवाइडर। चलिए अब हम चर्चा कर लेते हैं large size compass with interchangeable pencil and pen legs के बारे में। कंपास का प्रयोग वृत्त या चाप खींचने के लिए किया जाता है। कंपास की दो लेग्स होती हैं और ये दोनों ऊपर हिंज सपोर्ट से जुड़ी होती हैं। एक लेग नीचे सीधी होती है और दूसरी लेग के निचले हिस्से में पेंसिल लगाया जाता है। पेंसिल लगाने वाले सिरे को अलग भी किया जा सकता है, इसमें पेन भी लगाया जा सकता है। इसकी दोनों लेग्स पर नी ज्वाइंट होते हैं। जिस प्रकार घुटने के ज्वाइंट्स होते हैं उसी प्रकार इसके दोनों लेग्स में नी ज्वाइंट होते हैं, उसे आसानी से मोड़ा जा सकता है। इसके द्वारा एक वृत्त बनाने के लिए सबसे पहले हम वृत्त की त्रिज्या को स्केल की सहायता से कंपास में फीड कर लेते हैं और फिर हम इसके सीधे वाले लेग को वृत्त के सेंटर पर रखते हैं और पेंसिल वाली लेग को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इस तरह घुमाते हैं कि एक पूरा चक्कर लग जाता है और इस प्रकार हमारा जो वृत्त है वो कंप्लीट बन जाता है। इसकी सहायता से 150 मिलीमीटर रेडियस तक के वृत्त ही बनाए जा सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस कर लेते हैं इंस्ट्रूमेंट बॉक्स में दूसरे इंस्ट्रूमेंट या टूल के बारे में। लेंथनिंग बार।
जब हमें 150 मिलीमीटर से ज़्यादा त्रिज्या वाले व्यास खींचना होता है तो हमें लेंथनिंग बार की आवश्यकता पड़ती है। यह हमेशा कंपास के साथ ही प्रयोग किया जाता है। कंपास का दूसरा सिरा जहाँ पर पेंसिल लगी होती है उस सिरे को पेंसिल को हटा लेते हैं और लेंथनिंग बार का ऊपर वाला सिरा पेंसिल की जगह लगाते हैं और लेंथनिंग बार के नीचे वाला सिरे में हम पेंसिल लगाते हैं और उसके बाद जैसे कंपास से हम वृत्त खींचते थे वैसे ही इससे वृत्त खींचते हैं। इस लेंथनिंग बार का एडवांटेज इतना होता है कि इससे ज़्यादा त्रिज्या के
वृत्त खींच सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं और डिस्कस कर लेते हैं इंस्ट्रूमेंट बॉक्स के अगले इंस्ट्रूमेंट के बारे में, स्मॉल बो कंपास। जब बड़ी संख्या में छोटे-छोटे वृत्त जिसका रेडियस 25 मिलीमीटर से कम होता है या जिसका आर्क 25 मिलीमीटर से कम होता है को बनाने के लिए स्मॉल बो कंपास का प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और डिस्कस कर लेते हैं इंस्ट्रूमेंट बॉक्स के अगले इंस्ट्रूमेंट के बारे में, लार्ज साइज डिवाइडर। इसके दोनों लेग्स ऊपरी सिरे पर हिंज सपोर्ट द्वारा जुड़े होते हैं तथा दोनों लेग्स के नीचे के सिरे नुकीले होते हैं। इसमें कोई भी नी जॉइंट नहीं होता है। इसका प्रयोग सीधी या कर्व लाइंस को इक्वल भाग में विभाजित करने के लिए किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस कर लेते हैं इंस्ट्रूमेंट बॉक्स के अगले इंस्ट्रूमेंट के बारे में, स्मॉल बो डिवाइडर। जैसा कि नाम से पता चल रहा है स्मॉल बो डिवाइडर, इसका मतलब यह स्मॉल या छोटे डिवाइड करता है या छोटे विभाजन करता है। आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं अगले drawing instrument के बारे में, french curve. french curve लकड़ी, सेलुलॉइड अथवा प्लास्टिक के बनाए जाते हैं। यह विभिन्न आकृतियों में बनाए जाते हैं, जिसमें से कुछ आप चित्र में देख रहे हैं। french curve का प्रयोग उन कर्व्स को ड्रॉ करने में किया जाता है जिसको कंपास द्वारा ड्रॉ नहीं किया जा सकता है, जैसे कि इलिप्स का कर्व, जैसे कि पैराबोला का कर्व और जैसे कि हाइपरबोला का कर्व। यह कंपास द्वारा ड्रा नहीं किए जा सकते हैं, इसलिए इन्हें french curve द्वारा ड्रा किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और आते हैं अपने अगले drawing instrument के बारे में, ड्राइंग शीट या ड्राइंग पेपर। एक इंजीनियर अपनी पूरी ड्राइंग ड्राइंग शीट या ड्राइंग पेपर पे ही बनाता है। Engineering drawing बनाते समय बहुत सारी स्केचिंग करनी पड़ती है तथा ड्राइंग को लंबे समय तक सुरक्षित भी रखना पड़ता है। इसलिए यह बहुत ज़रूरी है कि हमें एक अच्छी क्वालिटी की ड्राइंग शीट प्रयोग करनी चाहिए। अगर हम ख़राब क्वालिटी की ड्राइंग शीट प्रयोग करेंगे तो या तो वो फट जाएगी या फिर उस पर स्केचिंग बढ़िया से नहीं हो पाएगी और उसे हम लंबे समय तक सुरक्षित भी नहीं रह सकते हैं। इसलिए ड्राइंग बनाते समय ड्राइंग शीट का चयन बहुत ही अच्छी क्वालिटी का करना चाहिए।
ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड या BIS के अनुसार ड्राइंग शीट छह प्रकार की होती हैं, A zero, A one, A two, A three, A four और ए फाइव, जिसमें ए जीरो का माप है आठ सौ इकतालीस एम एम गुणा ग्यारह सौ नवासी एम एम, ए वन का माप है पाँच सौ चौरानवे एम एम गुणा आठ सौ इकतालीस एम एम, ए टू का माप है चार सौ बीस एम एम गुणा पाँच सौ चौरानवे एम एम, ए थ्री का माप है दो सौ सत्तानवे एम एम और चार सौ बीस एम एम, ए फोर का माप है दो सौ दस मिलीमीटर गुणा दो सौ सत्तानवे मिलीमीटर, ए फाइव का माप है एक सौ अड़तालीस मिलीमीटर गुणा दो सौ दस मिलीमीटर। दो क्रमशः ड्राइंग शीट का क्षेत्रफल का रेशियो एक अनुपात दो होता है। उदाहरण के तौर पे हम ले लेते हैं ए फाइव का क्षेत्रफल अनुपात में ए फोर का क्षेत्रफल। तो ए फाइव का साइज है वन फोर्टी एट गुणा दो सौ दस मिलीमीटर। इसको हम डिवाइड करेंगे दो सौ दस मिलीमीटर गुणा दो सौ सत्तानवे मिलीमीटर। दो सौ दस मिलीमीटर से दो सौ दस मिलीमीटर कट जाएगा, one forty eight divided by two ninety seven और ये आता है वन बाई टू। इसलिए हमेशा क्रमशः दो ड्राइंग शीट का क्षेत्रफल वन अनुपात दो या एक रेशियो दो होता है। ए जीरो ड्राइंग शीट का क्षेत्रफल एक मीटर स्क्वायर होता है। यह परीक्षाओं में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी ड्राइंग शीट का क्षेत्रफल एक मीटर स्क्वायर होता है, तो इसका आंसर होगा A zero drawing sheet. Drawing sheet की चौड़ाई से लंबाई का रेशियो या अनुपात कितना होता है, तो यह अनुपात होता है one ratio under root two. चलिए इसे हम एक उदाहरण से समझ लेते हैं। ए जीरो एक उदाहरण ले ले रहे हैं। इसकी जो चौड़ाई है वो 841 मिलीमीटर है और इसकी लंबाई है वो ग्यारह सौ नवासी मिलीमीटर है। तो आठ सौ इकतालीस को हम ग्यारह सौ नवासी से डिवाइड करेंगे तो zero point seven zero seven आएगा और one by under root two की वैल्यू जब हम कैलकुलेट करेंगे तो वो भी zero point seven zero seven आता है। तो किसी भी एक ड्राइंग शीट की चौड़ाई से लंबाई का अनुपात one by under root two होता है। आप लोगों के अक्सर दिमाग में आता होगा कि सर आपने इतनी ड्राइंग शीट बता दी, हम इसका माप कैसे याद रखेंगे। तो इस ड्राइंग शीट पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं आपको ट्रिक बताऊंगा, आपको याद कुछ नहीं करना है। उस ट्रिक से आप सारी ड्राइंग शीट का माप अपने आप से निकाल सकते हैं। और साथ में ही मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन टेक्नीशियन या लोको पायलट रेलवे में पूछे जाते हैं या अदर भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। आगे बढ़ते हैं और आते हैं अपने नेक्स्ट drawing instrument पेंसिल पर।
ड्राइंग पर ड्रा किए जाने वाली लाइंस, वृत्त, चाप वह सब पेंसिल की सहायता से ही ड्रॉ किए जाते हैं। इसलिए ड्राइंग की दिखावट और शुद्धता पेंसिल की क्वालिटी पे बहुत अधिक निर्भर करती है। इसलिए हमें हमेशा अच्छी क्वालिटी की पेंसिल प्रयोग करनी चाहिए। पेंसिल की लीड जिसके द्वारा स्केचिंग की जाती है वह ग्रेफाइट, काइलिन और क्ले से मिलकर बना होता है। चलिए अब हम चर्चा कर लेते हैं पेंसिल के नेचर की। पेंसिल के जो नेचर होते हैं वो तीन प्रकार के नेचर होते हैं, हार्ड पेंसिल, सॉफ्ट पेंसिल और मीडियम पेंसिल। तो जो पेंसिल होती है उसकी जो लीड मैंने अभी आपको बताया था कि वो ग्रेफाइट, काइलिन और क्ले से मिलकर बनी होती है। तो इसमें से कौन से पदार्थ की मात्रा ज़्यादा बढ़ाई जाती है कि उस वह हार्ड बन जाती है या सॉफ्ट बन जाती है पेंसिल। तो इसमें जो काइलिन होती है उसकी परसेंटेज पे निर्भर करता है कि वह पेंसिल को कठोर बनाती है या सॉफ्ट बनाती है। यदि काइलिन की मात्रा ज़्यादा होती है तो पेंसिल का नेचर होता है कठोर, और काइलिन की मात्रा अगर कम होती है तो पेंसिल का जो नेचर होता है वो होता है सॉफ्ट। यदि उसकी मात्रा मीडियम होती है तो पेंसिल का नेचर मीडियम होता है। Engineering Drawing में प्रयोग होने वाली पेंसिल 18 ग्रेड की पेंसिल होती हैं। Nine H, eight H, seven H, six H, five H, four H, three H, two H, H, F, H B, B, two B, three B, four B, five B, six B और सेवन बी, जिसमें से नाइन एच से लेके फोर एच तक की पेंसिल हार्ड पेंसिल मानी जाती हैं और थ्री एच से लेकर बी पेंसिल तक मीडियम हार्ड या मीडियम मानी जाती हैं। टू बी से लेकर सेवन बी तक की पेंसिल को सॉफ्ट पेंसिल माना जाता है। एच बी पेंसिल, जहां एच का मतलब होता है हार्ड और बी का मतलब होता है बोल्ड या डार्क। अब आपके मन में ये प्रश्न आता है कि सर आपने बता दिया 18 ग्रेड की पेंसिल, हम कैसे याद रखेंगे कौन सी पेंसिल हार्ड होती है कौन सी सॉफ्ट होती है। तो पेंसिल के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बताऊंगा जिसमें मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि आपको याद कुछ नहीं करना है, सब आपको पता चल जाएगा कि कौन सी पेंसिल हार्ड होती है कौन सी सॉफ्ट होती है, और आप इसे कभी भी नहीं भूलेंगे। तो मैं इसका एक अलग से वीडियो बताऊंगा और साथ में ही मैं बताऊंगा कि कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में उसमें से कौन से क्वेश्चन बनते हैं जो कि हमेशा पूछे जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं नेक्स्ट drawing instrument के बारे में, सैंड पेपर ब्लॉक।
यह एक वुडन या लकड़ी का ब्लॉक होता है जिसका माप मुख्यतः 150 मिलीमीटर, 50 मिलीमीटर और इसकी मोटाई 12 मिलीमीटर होती है। इसको ऊपर एक सैंड पेपर का कपड़ा लपेट दिया जाता है और जब यह गंदा हो जाता है तो इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं। इसका प्रयोग क्या होता है, इसका प्रयोग देख लेते हैं। इसके सैंड पेपर वाले हिस्से पर, सतह पर हम हमेशा पेंसिल की जो लीड होती है उसको शार्प करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। जब हम ड्राइंग बनाते हैं तो पेंसिल की लीड जो होती है अगर शार्प नहीं होती है तो ड्राइंग अच्छी नहीं बनती है, तो हम उसे सैंड पेपर ब्लॉक पर घिस कर उसकी लीड शार्प कर लेते हैं और पेंसिल का प्रयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करेंगे अगले drawing instrument इरेजर के बारे में। इरेजर का प्रयोग हम ड्राइंग पर खींची गई गलत रेखाओं को मिटाने के लिए करते हैं या फिर कंस्ट्रक्शन लाइन को मिटाने के लिए करते हैं। इरेजर हमेशा सॉफ्ट क्वालिटी का ही प्रयोग करना चाहिए। यदि हम हार्ड क्वालिटी का इरेजर प्रयोग करेंगे तो वो ड्राइंग शीट को क्षति पहुंचा सकता है। आगे बढ़ते हैं और आते हैं अपने नेक्स्ट drawing instrument के बारे में, पिन, क्लिप्स और एडेसिव टेप्स। दोस्तों, हम अपने पिछले वीडियो में जब drawing board के बारे में डिस्कस कर रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि drawing board को हमेशा इंजीनियर के सामने डाउनवर्ड स्लोप में रखा जाता है। तो यदि हम डाउनवर्ड स्लोप में drawing board को रखेंगे और उस पर हम जब अपनी ड्राइंग शीट लगाएंगे, यदि वो किसी के द्वारा drawing board पर हिंज नहीं होगी तो ड्राइंग शीट नीचे गिर जाएगी या फिर इधर उधर हट जाएगी। तो जब इंजीनियर उस पर ड्राइंग बनाएगा तो ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं बन पाएगी। तो इसलिए बहुत ज़रूरी होता है कि ड्राइंग शीट को drawing board पर फिक्स किया जाए। तो ड्राइंग शीट को drawing board पर फिक्स करने के लिए पिन, क्लिप या एडेसिव टेप्स का प्रयोग कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं नेक्स्ट drawing instrument के बारे में, डस्टर। डस्टर के रूप में हम एक सही माप का तौलिया या कोई भी साफ कपड़ा का प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, यह बहुत ज़रूरी होता है कि कार स्टार्ट करने से पहले वर्क प्लेस को, drawing board को और ड्राइंग बनाने में प्रयोग होने वाले सारे इंस्ट्रूमेंट्स को अच्छी तरीके से साफ कर लेना चाहिए। यदि हम गंदे इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग करेंगे तो वह गंदगी ड्राइंग शीट पे लग सकती है और ड्राइंग हमारी खराब हो जाएगी। इसलिए सारे drawing instrument, drawing board सबको अच्छी तरह साफ कपड़े से पोंछ लेना चाहिए। आगे बढ़ते हैं और आते हैं अपने अगले drawing instrument के बारे में, रोल एंड ड्रा। आप चित्र में देख रहे हैं यह एक रोल एंड ड्रा है। इसमें एक रोलर होता है, एक स्केल होती है 16 सेंटीमीटर की और एक प्रोटेक्टर लगा होता है। इसके द्वारा बहुत ही आसानी से और बहुत ही तेजी से वर्टिकल लाइंस, हॉरिजॉन्टल लाइंस और इंक्लाइंड लाइंस हम किसी भी कोण पर खींच सकते हैं।
दोस्तों, ये थे पंद्रह मुख्य drawing instruments जो कि एक इंजीनियर अपनी ड्राइंग बनाने के लिए प्रयोग करता है। मेरे अगले वीडियोस होंगे ड्राइंग शीट और ड्राइंग पेंसिल के बारे में। मैंने आपको बताया था, मैं ऐसी आपको ट्रिक बताऊंगा जिसमें आपको याद नहीं रखना है कि drawing board के क्या-क्या साइज हैं, रटना नहीं है। मैं आपको ट्रिक बताऊंगा और सारे ड्राइंग शीट के माप आपको अपने आप याद हो जाएंगे। और मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी ट्रिक ड्राइंग पेंसिल के बारे में कि आपको पता चल जाएगी कौन सी पेंसिल सॉफ्ट है और कौन सी पेंसिल हार्ड है और कौन सी पेंसिल किस प्रकार की लाइंस को खींचने में प्रयोग की जाती है। साथ में ही मैं बताऊंगा कि लोको पायलट और टेक्नीशियन में कौन-कौन से क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। तो आप मेरे आने वाले वीडियोस को जरूर देखिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। Thank you.